Shri Rahul Shewale.
धन्यवाद अध्यक्ष महोदय। अ, मैं भाषण के पहले एक अ, आपको एक चीज का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ कि ये जो वॉच है यहाँ पे साढ़े चार बजे और यहाँ पे साढ़े बारह बजे हुए, तो इसके लिए आप वॉच चेंज करने के लिए या रिपेयर करने के लिए Instruction?
It has been taken note of. Please come to the bill.
Yes अध्यक्ष महोदय, धन्यवाद। आपने मुझे संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश चौथा संशोधन विधेयक 2022 पर बोलने का और मेरी पार्टी बाला साहब की शिवसेना की तरफ से पक्ष रखने का मौका दिया, इसके लिए मैं आपका आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। अध्यक्ष जी, माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में माननीय जनजातीय मंत्री जी अर्जुन मुंडा जी ने लाए गए इस विधेयक का मैं स्वागत करता हूँ। इस विधेयक के माध्यम से कर्नाटक जनता को न्याय दिलाने का काम आदरणीय मंत्री जी कर रहे हैं, जो स्वागत योग्य है। मैं आशा करता हूँ कि महाराष्ट्र राज्य की जनता को भी वो न्याय देंगे। अध्यक्ष महोदय, मैं सदन को बताना चाहूँगा कि इस देश में जनजातीय और आदिवासी क्षेत्र के बारे में सबसे पहले इंडिया एक्ट 1935 में यह कहा गया, कहा गया है कि आदिवासी क्षेत्र कौन-कौन से हैं। हमारा देश जब आज़ाद हुआ और उस समय ठक्कर बप्पा, बापा की अध्यक्षता में कमेटी बनी और उस कमेटी के माध्यम से सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए संविधान सभा ने संविधान में ऐसे कई प्रावधानों को जोड़ते हुए संविधान में ऐसी जातियों के बारे में चर्चा की गई, लेकिन इसके बावजूद ऐसी कई समस्या हमारे सामने उभरती रही है। महोदय, आपके माध्यम से मैं संबंधित मंत्री जी को बताना चाहूंगा कि ऐसे कई समुदाय हैं जो आज भी सुविधाएं से वंचित हैं और वे सूचीबद्ध भी नहीं हो, अ, हो पाए। अध्यक्ष महोदय, मैं महाराष्ट्र के धनगर समाज के बारे में, धनगर समाज के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। धनगर समाज, धनगर समाज की स्थिति काफी खराब है। धनगर समाज का मूल व्यवसाय पशुपालन जैसे भेड़ बकरी चराना है। साल के आठ महीने ये लोग पशुपालन करने के लिए जंगलों तथा गांव-गांव भटकते रहते हैं। उनकी आर्थिक स्थिति कमजोर होने से अपने बच्चों को ना अच्छी शिक्षा दे पाते हैं और ना ही उनका अच्छे से पालन पोषण कर पाते हैं। अध्यक्ष महोदय, मैं बताना चाहूंगा कि धनगर समाज के लोग सरकार द्वारा चल रही योजना से भी वंचित रह रहे, जिससे उनकी स्थिति काफी दयनीय हो गई है। अध्यक्ष महोदय, मैं संबंधित मंत्री जी को बताना चाहता हूं कि सत्तर वर्षों से धनगर समाज के आरक्षण का प्रश्न महाराष्ट्र में प्रलंबित है और भारतीय संविधान के अनुसार अनुसूचित जनजाति की सूची में 36 नंबर पर धनगर, धनगढ़, धनगढ़ का उल्लेख है। हिंदी भाषा के उच्चारण शास्त्र के अनुसार धनगर और धनगढ़ एक ही शब्द है। महाराष्ट्र में धनगर नाम की, धनगढ़ नाम की कोई जनजाति नहीं है। महाराष्ट्र शासन के राजपत्रों में और भारत सरकार के कई पत्रों में धनगर शब्द का स्पष्ट उल्लेख है, फिर भी धनगर समाज को आरक्षण से वंचित किया जा रहा है। महाराष्ट्र में धनगर समाज की संख्या लगभग ग्यारह प्रतिशत से ज्यादा है और 1967 में महाराष्ट्र राज्य के सरकार के निर्णय के अनुसार धनगर जाति को महाराष्ट्र के अन्य पिछड़े वर्ग में सम्मिलित किया गया था। वर्तमान में धनगर महाराष्ट्र राज्य के एक प्रमुख जाति है और ये महाराष्ट्र की धनगर और इसी तरह की जनजातियों के लिए 35 परसेंट प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। महाराष्ट्र में एक करोड़ और पाँच लाख जनसंख्या वाली अनुसूचित जनजातियों की सूची में 45 जनजातियों शामिल है और इन जनजातियों के लिए कुल सेवन प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। धनगर और धांगड़ जनजातियों को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम 1976 के तहत अनुसूचित जनजातियों की सूची में सम्मिलित किया गया है। संविधान के अनुच्छेद 342 वन के तहत किसी जाति को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने या बाहर करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ संसद को दिया गया है। इसलिए मैं सरकार को आग्रह करता हूं कि धनगर समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल करे और उन्हें सामाजिक आर्थिक आरक्षण दे। ये करते वक्त महाराष्ट्र में जो और जो अनुसूचित जनजातीय का जो कोटा है वो कोटे के ऊपर कुछ असर नहीं होना चाहिए। उनके जो भी आ, उनके जो अधिकार है उनके अधिकारों के ऊपर कुछ असर नहीं होना चाहिए। उसके बावजूद धनगर समाज को ये आरक्षण देना चाहिए। अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से महाराष्ट्र राज्य में मराठा समाज के आरक्षण के संबंध में संबंधित मंत्री जी का भी ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। अध्यक्ष महोदय, महाराष्ट्र राज्य में मराठा समाज के आरक्षण की मांग काफी सालों से हो रही है।
This issue does not fall under the bill.
थोड़ा
This issue does not come under this bill. That can be taken up later.
जन जनजाति का, लेकिन चलो मराठा समाज
No, we are not discussing about, about reservation as such.
नहीं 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 मराठा ओबीसीच आहे तर ओबीसीचाच विषय घेतोय। या इसको लेकर ये, ये विषय को लेकर दो, दोनों हाँ संक्षिप्त में ये या इस
संक्षेप में बता दीजिए बस, but it doesn't concern this bill.
या, इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के ने बड़ा फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षा और नौकरी के क्षेत्र में मराठा आरक्षण को असंवैधानिक करार देते हुए कहा कि मराठा समुदाय को कोटा के लिए सामाजिक शैक्षणिक रूप से पिछड़ा घोषित किया घोषित नहीं किया जा सकता है और 2018 महाराष्ट्र राज्य कानून समानता का उल्लंघन करता है। कोर्ट ने कहा कि हम 1992 के फैसले की फिर से समीक्षा नहीं करेंगे जिसमें आरक्षण का कोटा 50 परसेंट फीसदी पर रोक दिया गया था। मैं आपके माध्यम से मंत्री जी को निवेदन करना चाहता हूं कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने कानून की संवैधानिक हाँ?
ठीक है, आपका इशू आ गया, आ गया, आ गया, ठीक।
नहीं, दो दो मिनट। कानून की संवैधानिक वैधता को बरकरार रखते हुए राज्य सरकार को राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की सिफारिशों के अनुसार कोटा घटाकर 12 प्रतिशत से 13 प्रतिशत करने का निर्देश दिया गया था। न्यायालय ने यह भी कहा कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कुल आरक्षण पर लगाई गई 50 प्रतिशत की कैप असाधारण परिस्थितियों में पार की जा सकती है और 99 सितंबर को सर्वोच्च न्यायालय ने सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग अधिनियम 2018 के तहत मराठा समुदाय को प्रदान किए गए शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में आरक्षण पर रोक लगाई गई थी। अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से संबंधित मंत्री जी को कहना चाहता हूं कि मराठा समुदाय राज्य की आबादी का लगभग एक तिहाई हिस्सा है।
Okay, thank you.
अदालत ने यह भी स्पष्ट किया है कि चिकित्सा पाठ्यक्रम में मराठा कोटा के तहत पहले से किए गए प्रवेश प्रभावित नहीं होंगे। इसमें कहा गया है कि जिन लोगों ने इसका लाभ उठाया उनकी स्थिति में खराब नहीं होंगी।
Thank you.
महाराष्ट्र अध्यक्ष महोदय, इसके पहले भी आ, सेम ऐसे बिल के ऊपर विभिन्न राज्यों ने उनके यहाँ के प्रॉब्लम यहाँ पे रेज किए हुए हैं, तो आप क्यों आज प्रतिबंध की कर रहे हैं?
Confine your discussion relating to the bill and also relating to reservation for tribal people.
आप पता है, लेकिन same same bill के नहीं नहीं अध्यक्ष महोदय, सेम इसके पहले भी जो बिल इंट्रोड्यूस हुआ था उसके बारे में धनगर समाज और मराठा समाज के लिए सेम दूसरे सदस्यों ने बात की थी, तभी कभी विरोध नहीं हुआ।
करना नहीं चाहिए, नहीं करना नहीं चाहिए।
हाँ, करना नहीं चाहिए तभी बताना चाहिए था, लेकिन हमारे महाराष्ट्र राज्य के लोगों की नहीं, महाराष्ट्र राज्य के नागरिकों की जो भावना है वो हम यहाँ पे प्रकट करेंगे, जो हमारा अधिकार है
आपका इशू आ गया, रिकॉर्ड पे आ गया है।
वो हमारा अधिकार है।
आप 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 कंक्लूड करिए।
संक्षिप्त में कंक्लूड कर रहा हूं मैं। आ, तो उनकी स्थिति भी खराब नहीं होनी नहीं होगी। महाराष्ट्र राज्य सरकार की यह मांग है कि उच्चतम न्यायालय को आरक्षण पर मौजूद 50 परसेंट प्रतिशत के कैप पर पुनर्विचार करना चाहिए और कई राज्यों में आरक्षण की सीमा 50 परसेंट प्रतिशत से अधिक हो गई है और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए घोषित कोटा भी सीमा पार कर गया है। मराठा आरक्षण को छोड़कर इसमें किसी को भी नहीं रखा गया। उच्चतम न्यायालय को आरक्षण पर मौजूदा 50 प्रतिशत कैप पर पुनर्विचार करना चाहिए। इसलिए 1993 के इंदिरा साहनी मामले में 50 परसेंट प्रतिशत की दर से कोटा देने के लिए ऐतिहासिक फैसले का फिर से देखने की जरूरत है।
This needs separate discussion.
अगर केंद्र सरकार इस मुद्दे पर सकारात्मक रुख अपनाता है तो महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण मंजूर करने का मार्ग प्रशस्त करता है और मराठा बच्चों को न्याय मिलेगा। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय।
धन्यवाद, धन्यवाद, Honorable Member. Now Doctor Achyutanand Samant.
Honorable sir, Namaste. The Constitution Scheduled Tribes Order 4th Amendment Bill 2022 seeks to amend the Constitution.